नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जैसा कि आज 21 जून है और पूरे विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। इस अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की यदि बात करें दोस्तों तो इसकी जो शुरुआत है, योग की शुरुआत तो निश्चित तौर पर भारत से ही हुई है, है ना। और इसके अलावा अगर देखा जाए तो अंतर्राष्ट्रीय जो योग दिवस है इसकी शुरुआत में भी भारत का बहुत बड़ा योगदान है, या कह सकते हैं एक तरीके से भारत के माध्यम से ही इसकी शुरुआत की गई है। तो आइए दोस्तों, आज हम समझते हैं अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जो आपकी सुरक्षा और परीक्षा दोनों ही दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इससे संबंधित प्रश्न परीक्षाओं में तो पूछे ही जाते हैं, साथ साथ ये हमारे एक तरीके से देखा जाए तो मानसिक शारीरिक जीवन से भी जुड़ा हुआ है। चलिए दोस्तों, तो अपन चालू करते हैं इस महत्वपूर्ण क्लास को और देखते हैं कि क्या-क्या फैक्ट इससे जुड़े हुए हैं जो कि हमारे लिए जरूरी हैं। इस पूरे की पूरी क्लास में हम देखेंगे कि इसकी शुरुआत कैसे होती है। इसके बाद हम देखेंगे कि योग का महत्व क्या है, योग का वैश्विक प्रसार क्या है। इसके बाद संयुक्त राष्ट्र की मान्यता इसको चूंकि प्राप्त है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का विषय, जैसा कि हम जानते हैं कि हर एक जो भी महत्वपूर्ण कार्यक्रम होते हैं उनके साथ में एक विषय जरूर जुड़ा होता है और विषय का सीधा सा सीधा संबंध उस पूरे कार्यक्रम के उद्देश्य को भी दर्शाता है, इस पर भी चर्चा करेंगे। फिर योग अभ्यास के लाभ के बारे में भी थोड़ी चर्चा करेंगे और विभिन्न प्रकार के योगों की चर्चा करेंगे। इसके बाद योग संचालित विकास लक्ष्य, इस पर चर्चा होगी और इसके बाद निष्कर्ष पर हम आएंगे। चलिए दोस्तों, देखते हैं इस पूरी क्लास में जो लोग सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, खासतौर पर एमपीपीएससी, यूपीएससी, उनके लिए ये पूरी की पूरी क्लास एक तरीके से निबंध को तैयार करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। चलिए चालू करते हैं। शुरुआत में अगर हम देखें तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस हर साल 21 जून को मनाया जाता है, जैसा कि आज 21 जून है। पहली बार 2014 में भारत के द्वारा प्रस्तुत इसको किया गया और संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा इसको समर्थन मिला था सबसे पहले, लेकिन इसको मनाया दोस्तों 2015 में गया था। क्लियर है। आधिकारिक नाम यदि देखा जाए तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है। कुछ फैक्ट यहां से आप लोग जरूर याद कर लें दोस्तों कि इसका आधिकारिक नाम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है। कब मनाया जाएगा तो 21 जून को। कहां मनाया जाता है याद रखिएगा पूरी दुनिया में। क्लियर। शुरू कब से हो रहा है तो 2015 से। अब ये जो दो तारीख हैं ये कंफ्यूजन में होंगी, आपको कंफ्यूज करेंगे कि एक 2015 है और एक 2014 है। तो 2014 में घोषणा होती है और 2015 में मनाया जाता है। कैसे मनाते हैं तो योग, ध्यान और लोगों को इसके बारे में जागरूक करते हुए। देखरेख कौन करता है तो आयुष मंत्रालय। अब ये देखरेख कहां पर होती है दोस्तों तो भारत में। यदि हम इंडिया की बात कर लें तो इंडिया में इसकी देखरेख कौन करेगा आयुष मंत्रालय। लेकिन चूंकि अंतर्राष्ट्रीय दिवस की बात है तो फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसकी देखरेख कौन करता है तो अंतरराष्ट्रीय स्तर पर इसकी यदि हम देखरेख की बात करें तो यूएन करता है। क्लियर? संयुक्त राष्ट्र संघ, यूएनओ संयुक्त राष्ट्र संघ। क्लियर है? तो इसको भी आप लोग, इस फैक्ट को भी आप लोग याद रखिएगा, संयुक्त राष्ट्र संघ। हालांकि आगे की स्लाइड में है, है ना। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इससे संबंधित पीडीएफ यदि आपको प्राप्त करना हो तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में TELEGRAM: पर ऐड हो जाएं, ताकि ये जो पूरी की पूरी पीडीएफ है आपको उसमें प्राप्त हो सके। चलिए आगे चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2015 से प्रतिवर्ष 21 जून को मनाया जाता है। यह पहली बार भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 2014 में संयुक्त राष्ट्र महासभा के भाषण में प्रस्तावित किया गया था। संयुक्त राष्ट्र ने योग के अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में, समझिएगा, 21 जून को मान्यता दी है, जिसके पीछे योग, जिसके पीछे योग के वैश्विक लोकप्रियता और इससे जुड़े बहुत सारे स्वास्थ्य लाभों को मान्यता देने का कारण है। क्लियर? होता क्या है, इस दिन दुनिया भर के लोग एक साथ आकर योग सत्रों और कार्यक्रमों में भाग लेते हैं, जिसका मुख्य उद्देश्य शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य को बढ़ावा देना है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का जश्न वैश्विक स्तर पर प्रमुखता को प्राप्त है और यूट्यूब जैसे विभिन्न मंचों ने योग के प्रचार और पहुंच को सुगम बनाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। बिल्कुल, यदि आज आप लोग देखेंगे तो अपने, अगर आपने मोबाइल उठाएंगे तो चाहे योग दिवस की बात हो अन्यथा योग दिवस की बात ना हो, नॉर्मल भी आप देखेंगे तो काफी सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जो योग पर वीडियो बनाते हैं ताकि सभी लोगों के पास तक योग की महत्वता पहुंच सके, योग से जो लाभ होते हैं वो आदमी के पास में पहुंच सके। हालांकि पहुंचेंगे वो तब जब लोग योग को करना प्रारंभ कर देंगे, लेकिन इनके जो पहुंचाने का कार्यक्रम है ये एक सराहनीय कार्य है। इसकी जो घोषणा हुई थी दोस्तों वो कब हुई थी, तो 27 सितंबर 2014 को। इस तारीख को भी आप लोग याद रखें, क्योंकि यदि आप लोग निबंध लिखेंगे तो ये तारीखें आपको, ज्यादा तारीखें तो है नहीं, ज्यादा दो या चार तारीखें होंगी, तो उनको आप लोग जरूर याद रखें। लिखने में सामने वाले जो एग्जामिनर होता है उसके मन में एक अच्छा इंप्रेशन जाता है कि हाँ एकदम एग्जैक्ट इसको डेट भी याद है। तो 27 सितंबर 2014 को प्रधानमंत्री मोदी जी ने संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में अपने भाषण में की, जिसके बाद संयुक्त राष्ट्र संघ के एक सौ तिरानवे सदस्यों की बैठक में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर योग दिवस के लिए हामी भर दी और 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस नाम दे दिया गया था। याद रखिएगा, जो 2015, 2015 का योग दिवस था, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस दोस्तों, वो गिनीज ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी नाम उसका दर्ज है कि इतने सारे लोगों ने इसमें भाग लिया था। क्लियर? आगे चलते हैं। योग का महत्व। योग एक प्राचीन अभ्यास है जो भारत से उत्पन्न हुआ है। क्लियर? यह शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक स्वास्थ्य को बढ़ाने का मार्ग है।
शारीरिक, मानसिक तो आप लोग समझते ही हैं, एक तो शरीर का हो गया, मानसिक यानी मन से मजबूती, आध्यात्मिक, आध्यात्मिक दरअसल मन से भी ऊंची एक स्थिति होती है जिसको हम आध्यात्म कहते हैं। क्लियर? यह जीवन में समन्वय और संतुलन की पूर्ण प्रक्रिया है। देखिए, इस दो शब्दों में आप पूरे जीवन को समझ सकते हैं। बुद्ध ने भी यही कहा था। बुद्ध ने शुरुआती दौर में ही यही कह दिया था कि जो जीवन है वो समन्वय और संतुलन का एक तरीके से आईना है। यदि समन्वय और संतुलन जीवन में नहीं है तो कहीं ना कहीं डिप्रेशन होगा, परेशानी होगी। और योग क्या करता है? इन चीजों को कम करने की कोशिश करता है। लगातार योग करने से क्या होगा? ये चीजें पूर्णतः चली जाती हैं। योग का यदि हम शाब्दिक अर्थ देखें तो दोस्तों युज धातु से बना हुआ है। इसका जो मतलब होता है योग का, वो होता है जोड़ना। योग का क्या मतलब होता है? जोड़ना। अब समझिएगा यहां से, योग का मतलब होता है प्लस, है ना। आप लोगों ने गणित में देखा होगा, योग कर दो, दो और दो कितने हो गए? तो चार हो गए। पर यहां पर जो जोड़ना होता है वो अलग है। अब क्या जोड़ना होता है? योग का जो महत्व है या योग का जो मतलब है उसको अगर देखा जाए तो हमारे दैनिक जीवन में कौन-कौन से कार्यक्रम चल रहे हैं, उन कार्यक्रमों को जागरूक होकर करना। कैसे करना? जागरूक होकर करना। इंसान पूरा जीवन बेहोशी में व्यतीत कर देता है। योग का महत्वपूर्ण काम है उसी चीज को जागरूक कर देना। आप कोई भी कार्य कर रहे हो उसी को योग बना लें। जैसे कि आपने कोई सा भी कार्यक्रम किया, जैसे कि मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूं, तो मेरा पूरा का पूरा फोकस आपके ऊपर है, मतलब कि ये पढ़ाने पर है। आप यदि मुझे सुन रहे हैं तो आपका भी पूरा का पूरा फोकस उसको सुनने में होना चाहिए। और यहां से यदि मन अपना अलग हुआ या फिर यहां से थोड़ा सा भी भटकता है, तब हम समझते हैं कि मन अभी काबू में नहीं है। तो इसको काबू करने के लिए योग का सहारा लिया जाता है। योग क्या करेगा? सबसे पहले योग में सबसे महत्वपूर्ण देखा होगा कि जैसे प्राणायाम होता है, है ना, इसके अलावा बहुत सारे योग होते हैं। तो उसमें सबसे पहली जो बात होती है वो होती है सांसों पर ध्यान देना, यानी कि हमारी जो प्राणवायु है उस प्राणवायु पर ध्यान देना। जब हम प्राणवायु पर ध्यान देते हैं, जैसे कि अंदर गई फिर वो बाहर आई, तो जैसे हम उस पर ध्यान देते हैं तो अपने आप हमारा जो ध्यान है या जो मन है वो चंचलता को छोड़कर एकाग्रता में स्थिर होने लगता है। यही योग है। और इससे होगा क्या, इसका महत्व है तो इससे होगा क्या, मान लीजिए जब मन आपका स्थिर होगा, एकाग्र होगा, तो आप फिर कोई भी कार्य कर रहे हो, चाहे आप पढ़ाई कर रहे हो, चाहे आप अपने स्कूल का काम कर रहे हो, या फिर आप अपने ऑफिस का काम कर रहे हो, या फिर आप नॉर्मल समाज का कार्य कर रहे हो, तो ये आपको एक मजबूती देगा, एक स्थिरता देगा और वो काम बहुत अच्छे से होगा। इसलिए योग का महत्व है। जैसे कि आपने देखा समन्वय और संतुलन।
डिप्रेशन को कम कर देगा। आपके जीवन में कोई भी तनाव होगा तो आप सोचेंगे कि तनाव तो है ही नहीं, फालतू का हमने ये तनाव ले लिया है, ऐसी मानसिकता आपकी अपने आप बन जाएगी, क्योंकि वास्तव में तनाव तो होता ही नहीं, ये जबरदस्ती के तनाव हम लोग अपने मन में ले लेते हैं। तो ये आपको जब जागरूक करेगा तो आप जागरूक होंगे, तो आप समझेंगे इस चीज को कि ये चीज तो है ही नहीं। लाइफ में जिन चीजों को मैंने बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दे दी और जो मेरे लिए बहुत ज्यादा परेशान कर रही हैं, जब मैं इनको अलग हटके देखता हूं तो ये तो है ही नहीं, पर इनको देखना ही तो महत्वपूर्ण है। हम क्या करते हैं, इसमें पूरा खो जाते हैं। हम सोच लेते हैं यार ऐसा हो गया, यार ये हो गया, हम इसमें पूरा खो जाते हैं। जबकि योग क्या करेगा, योग आपको उस घटना से साइड में हटा देगा और फिर आप उस घटना को दूर से देखने की कोशिश करेंगे तो सोचेंगे कि ये तो कोई घटना है ही नहीं, सिर्फ मन की फालतू की कल्पनाएं हैं, जो घटना घटनी थी वो घट गई, अब ऐसा दोबारा हो नहीं सकता। तो ये तो मन की सब कल्पनाएं हैं। तो ये कौन सहायता करेगा आपका? योग। योग कैसे करेगा? जब आप अपनी सांसों पर ध्यान देंगे, जब आप एकदम मानसिक रूप से मजबूत हो जाएंगे। अब योग में भी बहुत सारे योग होते हैं, वो हालांकि अभी अपन आगे चर्चा करेंगे। तो योग के महत्व को तो उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे। चलिए अब आगे चलते हैं। योग का वैश्विक प्रसार, थोड़ा इसको भी देख लें क्योंकि यदि निबंध आपको लिखना है तो ये सब आपको आना चाहिए। योग का वैश्विक प्रसार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस विश्व भर में मनाया जाता है, जिसमें लाखों लोग शामिल होते हैं। योग के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए विभिन्न देशों में कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। आप लोगों ने देखा होगा, आज यदि आप लोगों ने अपने यूट्यूब को चालू किया होगा तो देखा होगा कि काफी सारे स्कूलों में, है ना, बड़ी-बड़ी संस्थानों में लोग योग कर रहे हैं, है ना, तो ये सब उसमें दिखाया जा रहा है। लेकिन मेरा ऐसा मानना है दोस्तों कि ये आज के दिन 21 तारीख के दिन इसको ज्यादा फोकस किया जाता है ताकि लोग जागरूक हों, और ये सही भी है। पर ऐसा यदि रोज होने लगे, ऐसा हमेशा होने लगे, तो आप समझिएगा कि जो भारत ही नहीं, जो विश्व है वो बहुत ऊंचे स्तर पर चला गया। योग में वो पावर होती है। चलिए आगे चलते हैं। संयुक्त राष्ट्र की मान्यता, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। संयुक्त राष्ट्र योग के वैश्विक प्रसार और लाभ को मान्यता देता है, यानी कि यूएनओ के द्वारा मान्यता प्राप्त है दोस्तों, इसके लिए बहुत बड़ी बात है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य को बढ़ाने की बढ़ाने को महत्वपूर्ण बताता है, या फिर बढ़ाने की महत्वपूर्णता को बताता है। आप लोगों को जानकर हैरानी होगी दोस्तों कि यदि हम पिताजी की बात करें कि योग के पिताजी कौन है, फादर ऑफ योगा कौन है, तो आप सोच के हैरान रह जाएंगे कि इनके जो फादर हैं वो हैं शिव, यानी कि शंकर भगवान। शंकर भगवान को आपने नाम सुना होगा आदि योगी, है ना, आदि योगी। आदि का मतलब होता है पुराना, और योगी मतलब ये तो सबसे पुराने जो योगी थे वो थे शिव। आपने देखा होगा शिव की अधिकतम जो मूर्तियां हैं, कुछ मूर्तियों को छोड़ के वो सभी ध्यान की मुद्रा में ही हैं। तो सबसे पहले यदि बात की जाए तो जैसे अगर कभी क्वेश्चन आ भी जाता है तो आप लोगों के लिए क्वेश्चन में ऑप्शन में शिव रहेंगे, तो आप शिव को ऑप्शन में लगा दीजिएगा, शिव एकदम सही आंसर है। ठीक है, आगे चलते हैं।
अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का विषय, जैसा कि मैंने शुरुआत में ही आप लोगों को बता दिया कि जब भी कोई महत्वपूर्ण कार्यक्रम होता है तो उसके लिए एक विषय चुन लिया जाता है। विषय इसलिए चुन लिया जाता है क्योंकि विषय कहीं ना कहीं उसके उद्देश्य की पूर्ति करता है या उद्देश्य की पूर्ति के लिए एक तरीके का एक रास्ता देता है। तो इस समय पे अगर देखा जाए या 2023 में देखा जाए तो विषय क्या रहा है, देखिए सबसे पहले तो इसको समझते हैं। हर साल अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के लिए एक विशेष विषय चुना जाता है। पिछले सालों में योग फॉर शांति, योग फॉर स्वास्थ्य जैसे विषयों का चयन किया गया है। 2023 के विषय की हम बात कर लें तो वासुदेव कुटुंबकम, ये नौवां संस्करण था। इन दोनों चीजों को याद रखें, पहला वासुदेव कुटुंबकम, दूसरा नौवां संस्करण है। तीसरा भी याद रखें, 2022 का जो विषय था वो था मानवता के लिए योग। ठीक है, आगे चलते हैं। योग अभ्यास के लाभ, थोड़े लाभ देख लिए जाते हैं। योग अभ्यास के लाभ, शारीरिक लाभ पे थोड़ी चर्चा करें। लचीलापन, बल और स्थिमिति को बढ़ाता है, बिल्कुल। पाचन और संतुलन को सुधारता है, हृदय को स्वस्थ, हृदय और स्वास्थ्य को सुधारता है। देखिए, हम अगर देखा जाए तो हमारे पूरे शरीर में सबसे महत्वपूर्ण है लचीलापन। यदि शरीर में लचीलापन नहीं होगा तो कार्य को जल्दी नहीं कर पाएंगे, आल, आलस आता रहेगा। पाचन और संतुलन, पाचन बहुत ज्यादा जरूरी है। यदि आपका हमेशा पेट ही खराब रहता है तो आप अपने काम को अच्छे से कर ही नहीं सकते, आपका पूरा का पूरा दिन बेकार चला जाता है। हृदय और स्वास्थ्य को सुधारता है। हृदय सबसे महत्वपूर्ण, हृदय एक ऐसा अंग है दोस्तों कि जब बच्चे की शुरुआत से हृदय की धड़कन बनती है तब जब तक व्यक्ति समाप्त नहीं हो जाता, हृदय एक ऐसा शरीर का अंग होता है या पार्ट होता है जो हमेशा चलता रहता है। तो इसका चलना, नियमित रूप से गति करते रहना, इसमें कोई समस्या ना आना, ये बहुत ही ज्यादा जरूरी है। और यदि आप योग करते हैं तो इससे इसमें जो हार्ट अटैक है या हृदय संबंधित अन्य भी जो बीमारियां हैं वो एक तरीके से देखा जाए तो उनमें कमी आती है और हार्ट हार्ट अटैक और अन्य ऐसी बीमारी होने के जो खतरे हैं वो भी कम हो जाते हैं। थोड़ा मानसिक लाभ देख लें, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों ये मानसिक लाभ। देखिए, तनाव और चिंता को कम करता है। जब आप अपने कार्य को करते हैं, कार्य को करते वक्त जैसे ही, जैसे मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूं, तो अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूं, जैसे ही मैं अलग हटूंगा और यदि मैं बहुत अच्छे से योग करता हूं तो मैं तुरंत अपनी सांसों पर ध्यान देने लगूंगा, है ना। योग यही करता है, फालतू की जितनी भी बातें हैं तो मन अपने आप स्वीकार कर लेता है कि इनको सोचने का कोई मतलब ही नहीं है। तो जब आप उनको सोचेंगे ही नहीं तो एक तरीके से आपको चिंता होगी ही नहीं। तो तनाव और चिंता को ये कम कर देगा। ध्यान और एकाग्रता को बढ़ाता है। सबसे ज्यादा जरूरी, मेरे जितने भी पढ़ने वाले दोस्त हैं, पढ़ने वाले भाई बंधु हैं, उनके लिए ध्यान बहुत जरूरी है, एकाग्रता बहुत जरूरी है। देखिए, इतना बड़ा बड़ा कोर्स होता है, अगर आप लोग देखेंगे कोर्स सिलेबस इतने बड़े बड़े हैं कि यदि ध्यान एकाग्रता आपके पास में नहीं है तो पेपर आते जाएंगे आते जाएंगे, आपका कोर्स ही पूरा नहीं हो पाएगा। कोर्स नहीं हो पाएगा तो रिवीजन कहाँ से करेंगे और पेपर निकलेंगे कहाँ से। तो ध्यान और एकाग्रता बहुत जरूरी होती है। भाविक सुख को बढ़ाता है, क्लियर है, जो भविष्य में होने वाले सुख हैं उनको बढ़ाता है। चलिए आगे चलते हैं।
विभिन्न प्रकार के योग, कुछ योग के नाम है दोस्तों, इनको जरूर आप लोग याद रखें। योग, नॉर्मल योग की बात करें तो शारीरिक आसन है, प्राणायाम पर ध्यान है। फिर होता है विन्यास योग, गति और सांस के साथ एक फ्लोइंग सीक्वेंस बनाता है, जो कि अभी मैंने आपको बताया था ना, सांस और गति, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। कुंडलिनी योग, निद्रा में स्थित आत्मनिर्मित आध्यात्मिक ऊर्जा पर ध्यान केंद्रित, यानी कि जब आप सो रहे हैं तब भी योग करना, समझ रहे हैं ना, इसी को कहते हैं कुंडलिनी योग। क्लियर। एक होता है अष्टांग योग, यह आसन और प्राणायाम पर आधारित एक योग है। एक होते हैं आरामदायक योग, नॉर्मल कोमल शांतिपूर्ण अभ्यास हैं जो गहरा आराम प्रदान करते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों विभिन्न प्रकार इसके ये योग हैं। इसके अलावा बहुत सारे योग होते हैं, आप लोगों ने देखा होगा पद्मासन है, है ना, अन्य जैसे सूर्य नमस्कार हुआ तो ये भी एक योग है, बहुत सारे योग होते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का जश्न कैसे मनाएं? स्थानीय योग कार्यक्रम, कार्यशालाओं या कक्षाओं में भाग लें। ऑनलाइन संसाधन या मार्गदर्शित वीडियो के माध्यम से घर पर ही योग का अभ्यास करें। सोशल मीडिया पर योग के लाभ के बारे में जागरूकता फैलाएं। दोस्तों और परिवार को योग को आजमाने के लिए प्रेरित करें। जैसे कि दोस्तों आजकल आप लोग जानते हैं व्हाट्सएप आप लोगों के पास में है, हो सकता है स्टेटस डाल लें, अगर आप हैं, अगर आपका मन है तो बढ़िया एक योग का स्टेटस डाल लें, आपको देख के शायद कोई और भी प्रेरित हो, वो भी करे, है ना। चलिए आगे चलते हैं, निष्कर्ष में देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस एक विश्व स्तर पर प्राचीन योग अभ्यास का उत्सव है। यह शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य, समन्वय और शांति को बढ़ाने का महत्वपूर्ण अवसर है। इस आंदोलन में शामिल हों, योग की परिवर्तनात्मक शक्ति का अनुभव करें। योग दिवस के नौवें संस्करण के मौके पर आइए हम वैश्विक शांति और सद्भाव को बढ़ावा देने में योग भूमिका को भी स्वीकार करें। मैं आप सभी लोगों से आग्रह करता हूं कि आज ही नहीं बल्कि हर दिन योग को अपने जीवन में शामिल करें। हर दिन योग करके आप खुद को फिट रखने के साथ साथ स्वस्थ भी रख सकेंगे। तो ये जो निष्कर्ष है दोस्तों, ये अंतिम रूप से मेरे लिए, मेरा आप लोगों से आग्रह था। आप लोग भी योग करें, खुद को फिट रखें। यदि आप फिट रहेंगे, बढ़िया रहेंगे, तो आपके जो भी जीवन भर के काम होंगे या फिर जो दैनिक काम होंगे, दोनों काम, जीवन के भर के भी काम और दैनिक काम, वो अपने आप ही स्वतः ही बहुत बढ़िया तरीके से होने लगेंगे। जब बढ़िया तरीके से होने लगेंगे तो एक तरीके से देखा जाए तो उनका जो रिजल्ट है वो भी बढ़िया आने लगेगा। हम कोई भी कार्य किस लिए करते हैं? हम कार्य इसलिए करते हैं कि उसका रिजल्ट हमको अच्छा मिल सके, पर रिजल्ट अच्छा मिलता नहीं है। उसका कारण क्या होता है कि कार्य में हम पूरी तत्परता, मन, एकाग्रता ध्यान से नहीं करते। और इस चीज में यदि आपने योग को जोड़ लिया या अपने जीवन के साथ में योग को जोड़ लिया तो आपके हर एक कार्य बहुत अच्छे से होने लगेंगे। जैसे कि जो पढ़ने वाले विद्यार्थी हैं उनके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। क्योंकि मैं आप लोगों को अगर देखा जाए तो अभी हमारे पटवारी के पेपर हुए, इसके पहले देखा जाए तो वन, उसके बाद वन रक्षक के पेपर हुए, है ना। तो मैं पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए खास तौर पर बोलता हूँ कि योग से हमेशा जुड़े रहें। योग सबसे महत्वपूर्ण चीज है, आपके मन को मार देगा, आपका मन मन रह ही नहीं जाएगा।
मन भी ध्यान में परिवर्तित हो जाएगा। और मन जब एकदम से समाप्त हो जाता है तो उसके बाद जब योग उतरता है, क्योंकि योग धीरे धीरे मन को मारेगा, अब मन बचा नहीं है। अब जब मन नहीं बचा तो सिर्फ ये होगा कि अब उद्देश्य क्या है, उद्देश्य ये है। अब मन यहाँ वहां भटकता ही नहीं, सिर्फ एक काम में लगा रहता है, तो उस काम में अच्छा रिजल्ट तो आना स्वाभाविक ही है ना। चलिए दोस्तों, आज की जो अपनी क्लास है वो यहाँ पर समाप्त होती है। तो आप लोग कमेंट में बताइएगा कि कैसा रहा, कैसी रही आज की क्लास। आपके निबंध के लिए बहुत जरूरी है। हाँ, फिर से एक बार कहूंगा, पीडीएफ यदि आप लोगों को चाहिए हो, पीडीएफ प्राप्त करना हो तो TELEGRAM: से जरूर जुड़ जाएं, तो आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। नमस्कार दोस्तों।